नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। कल बाजार कैसा खुल सकता है, कल बाजार में क्या रणनीति होनी चाहिए आपकी, ग्लोबल मार्केट्स क्या संकेत दे रहे हैं, गिफ्ट निफ्टी क्या संकेत दे रहा है और एफ I D I का डेटा क्या कह रहा है, इन सारी चीजों को शॉर्ट में समझने की कोशिश करते हैं। लेकिन इन सबके बीच में जो एक सवाल सबके दिमाग में चल रहा है, बाजार वन साइडेड भागा है, काफी ज्यादा भागा है, लाइफ हाई पे आ गया है, बहुत अच्छा पैसा बन रहा है, जो खरीद लो वही पैसा बन रहा है। क्या ये एक सही समय है जहां पैसा लगाया जाए? देखिए, मार्केट में आप किसी भी समय पैसा लगा दो सही समय, क्योंकि मार्केट में आप जितना जल्दी पैसा लगाओगे उतना बड़ा पैसा बनाओगे over a long long period of time. लेकिन इस समय पे आपको लमसम नहीं SIP करनी चाहिए। हो सकता है वो म्यूचुअल फंड के थ्रू हो या फिर आप अपने आप कर लीजिए। Equity market में अगर मेरे को 10 लाख रुपए कुंदाने हैं तो मैं नहीं कहूंगा कि इस समय 10 लाख कुंदाने चाहिए, हालांकि मन सबका ये करेगा इस समय 10 लाख कुंदा दो। तो अगर मेरे को 10 लाख लगाने हैं तो मैं चाहूंगा कि इस समय मेरा बाजार में 2 लाख या 1 लाख रुपए ही जाए। उसके बाद मैं हर 1 लाख को 5% या 3% या 10% जो भी मेरे को लगता है मैं उस हिसाब से गिरावट में लगाऊंगा। अब लोग कहेंगे भाई बाजार गिरेगा ही नहीं कभी, तो पैसा लगेगा ही नहीं तुम्हारा, बैठे रह जाओगे साइड में। मैं आपको बताना चाहता हूं ये सारी चीजें मार्केट में सिर्फ और सिर्फ कहने के लिए हैं। न जाने कितनी बार ऐसा होता है कि आपको लगता है कि ये शेयर तो कभी नहीं टूटेगा, फिर उसका गोल्डन पीरियड खत्म होता है, फिर गिरावट आती है। कभी कभार आपको बाजार लगता है कि बाजार कभी गिरेगा ही नहीं, और होता है यह है कि बाजार उस समय तो नहीं गिरता है, लेकिन जब गिरता है तो बहुत हैवी गिरता है। कभी कभार आपको लगता है कि मार्केट खत्म हो जाएगा, यहां से तो बेचकर चले जाओ, ये तो जुआ है, इससे बड़ा गैम्बलिंग कुछ है ही नहीं, लेकिन फिर वो वापस चलता है। तो ये मार्केट के कुछ पहलू हैं, इसमें डिसिप्लिन अपने आप में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो डिसिप्लिन आता है SIP से, जहां पे आप मार्केट के हर पड़ाव में थोड़ा बहुत पैसा लगाते हैं। तो इसीलिए मैं आपसे पहले तो ये कहूंगा कि आपको SIP स्टार्ट करनी चाहिए, चाहे वो मंथली 1000 की हो या 2000 की हो। और आप हमारे माध्यम से तो डेली की SIP कर सकते हैं, यानी कि महीने में 22 ट्रेडिंग सेशन होते हैं, बाजार के हर पड़ाव में SIP कीजिए। मिनिमम 100 रुपए से कर सकते हैं, बट मैं ये नहीं कहूंगा कि 100 रुपए ही लगाओ, क्योंकि 2200 रुपए आप महीने में लगा के कमा क्या लोगे। 2200 के हिसाब से साल में आपने 22, 23, 44 हजार रुपए करीब निवेश करा, एक साल में 44 हजार रुपए आप डाल रहे हो, 5 साल में 2 लाख रुपए डाल रहे हो, तो उससे एक्सपेक्ट क्या करोगे, कितनी ग्रोथ की एक्सपेक्टेशन है आपकी, कुछ नहीं बनने का आपका। तो कम से कम महीने का 5 से 7 हजार रुपए आपको SIP करनी चाहिए, जो आपको 20 साल में 1 करोड़ रुपए तो दे सके कम से कम। तो ये मैं एक सिंपल कैलकुलेशन बता रहा हूं। और अगर आप SIP के रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहते हैं, म्यूचुअल फंड में कहां पैसा लगाएं, कहां ना लगाएं, कैसे शुरुआत करें, क्या होता है, वो सब चीज के लिए आप हमारे ऊपर डिपेंड हो जाओ, क्योंकि डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा जेड फंड का, जहां पे आप सिर्फ आपको साइन अप करना है, अपनी PAN details, bank details fill करनी है, और SIP के लिए हमारी टीम से आपके पास कॉल आएगी।
अब दूसरा तरीका यह है कि मैं मार्केट में डायरेक्ट चला जाऊँ। मार्केट में मैं डायरेक्ट चला जाऊँ तो इमोशंस पे काबू रखना है मेरे को। मैं एक लाख तो लगा दूँगा तो तीन लाख, जब बाज़ार तीन परसेंट गिरा तो फिर मेरे को नीचे दोबारा एक लाख लगाना है। उस समय मेरे को ये नहीं कि जो लगा दिया है वो भी बेच दूँ। ये सारी चीज़ें अगर आप कर लेते हो देन डेफिनेटली आप अगले दस साल में ट्रस्ट में बहुत बड़ा पैसा बनाने वाले हो। इसके पीछे मेरे पास बहुत सारे रीजन है। आप भारत को देखो किस हिसाब से ग्रो कर रहा है। भारत जो सरकार चाहता है वो सरकार आ रही है। इंडिया की ग्रोथ इस समय वर्ल्ड में सबसे हाईएस्ट है। हम लोग भारत में, हम, हमारा भारत देश जो है वो इस समय दुनिया भर की ग्रोथ ग्रोथ का इंजन बना हुआ है। और ये मैं नहीं कह रहा, ये वर्ल्ड बैंक जैसे आईएमएफ जैसे बड़े बड़े लोग कह रहे हैं। तो मैं इतना ही कहूँगा कि आप भारत में निवेशित रहो, चाहे वो डायरेक्ट Equity हो, म्यूचुअल फंड हो, जो भी हो। मैं तो कह रहा हूँ, इतना कह रहा हूँ कि आप Equity में भी ना निफ्टी का ईटीएफ भी लो और गोल्ड का ईटीएफ भी लो और सिल्वर का भी लो, शेयर्स भी खरीदो डायरेक्ट, पैसा बनेगा कैसे नहीं, मैं देखना चाहता हूँ कैसे नहीं बनेगा। गोल्ड भी पैंसठ हजार हो गया है, सेंसेक्स सत्तर हजार हो गया है, तो सब कुछ चल रहा है, लेना सब है। ये सारी चीजें मैंने कर दी, लेकिन आपके साथ जो स्टार्टिंग में चीजें करी थी वो डिस्कस नहीं करी अभी तक, क्योंकि उनमें क्या ही है, मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। शॉर्ट में सिर्फ इतना कहना चाहूंगा, मार्केट में आखिरी के डेढ़ घंटे में 200 पॉइंट का मूव आया निफ्टी में फ्राइडे को, और वो इसलिए क्योंकि एफ I I नौ हजार तीन सौ करोड़ की बाइंग करके गई हैं। अब एफ I I कितना और लेंगे कितना और नहीं लेंगे वो तो बराम जाने, बट बड़ी खरीदारी हुई है, फ्यूचर्स में भी हुई है, तो आपके लिए लार्ज कैप तो चलने वाले हैं, कोई दिक्कत है ही नहीं वहाँ। और जिस हिसाब से IT में बाइंग आ रही है, मेरे को लगता है IT अभी नहीं रुकने वाला, रिलायंस भी चलने लगा है, अब H D F C bank भी चल रहा है, तो मार्केट तो सुपर बुल रन में एक ब्रेकआउट भी आ गया। और ये लग रहा था कि यार 200 पॉइंट 300 पॉइंट ऊपर दिख रहा है, या फिर आपका बीस सात सौ नीचे में ब्रेक हो जाए, सात सौ पचहत्तर सात सौ, तो फिर नीचे 300 पॉइंट चला जाए, बट नीचे वो इंट्राडे के लिए गया बस, उसके बाद वापस आ गया। तो मार्केट तो सुपर बुलिश है, उसमें कोई है ही नहीं। हैवी वॉल्यूम्स के साथ बाइंग आई है, ये मार्केट को और खींचेगा ऊपर। इक्कीस पाँच सौ हो गया, रेजिस्टेंस कुछ है नहीं क्योंकि सारे के सारे कॉल राइडर ट्रैप हो गए हैं, सब ऊपर में फ्रेश लेवल खुले हुए हैं, नीचे आपके लिए हर एक पॉइंट पे सपोर्ट आ जाएगा। तो मार्केट में नेगेटिव तो इस समय नहीं दिख रहा है मेरे को, और अगर गिरता है तो फिर वो कॉल राइटिंग आएगी, प्रेशर बनेगा, तब देखी जाएगी। तब मैं एट the end दिन, दिन के दौरान ओपन मार्केट में भी वीडियो बनाता हूँ तो वो मैं उसी समय शेयर कर दूंगा, बट अभी तो नेगेटिव कुछ नहीं दिख रहा है। वहीं आपके साथ शेयर करूं मैं ग्लोबल मार्केट्स तो फ्लैट हैं, कुछ ज़्यादा खास पॉजिटिव और नेगेटिव संकेत है नहीं। अमेरिका देखो तो छप्पन पॉइंट नीचे एक छोटे दायरे में घूमता रहा, नैस्डैक डाउ और, और Russell two thousand S and P five hundred भी ऑलमोस्ट सिमिलर है। गिफ्ट निफ्टी आपके लिए फ्लैट है, तो यहाँ से कोई संकेत आ ही नहीं रहे। लेकिन यही सब मैं आप सभी के साथ कहना चाहूँगा कि आप या तो डायरेक्ट निवेश कर रहे हो तो टुकड़ों में कीजिए और या SIP कीजिए। जिनका ऑलरेडी बाजार में पैसा लगा हुआ है वो जल्दबाजी में पैसा या प्रॉफिट बुक ना करें, क्योंकि अभी बाजार बहुत ऊपर जाना है। होप आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। Thank you so much for watching this video. Good night guys.